नमस्कार friend, bpsc Academy YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। आज हम आप लोगों से चर्चा करने वाले हैं bihar daroga के medical test के बारे में। कई लोग ऐसे भी होंगे जो bihar daroga की तैयारी कर रहे हैं और उनको इस बात की चिंता है कि हमारा मेडिकल किस प्रकार से लिया जाएगा। मेरा नौकरी में प्रॉब्लम है, मेरा चश्मा में प्रॉब्लम है, मेरा आँख में प्रॉब्लम है, मेरे कान में प्रॉब्लम है, मेरे दांत दो टूटे हुए हैं, मेरा वजन कम है और क्या-क्या चीज़ें जांच होती है, ये सारे चीज़ें मैं इस वीडियो में बात करूंगा। और क्या आपको अगर किसी चीज़ में प्रॉब्लम है तो क्या आपको चिंता करने की बात है, तो इन सारे चीज़ों के बारे में बात करूंगा फ्रेंड। तो कंप्लीट इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि यह जो मेरी जानकारी है वह एक दरोगा जो इस बार ज्वाइन कर चुके हैं और उनका भी ट्रेनिंग स्टार्ट नहीं हुआ है, हालांकि वह नवादा में है, तो उनसे जब मैं, मैं बात किया तो उसके बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो हालांकि मैं उस चरण में नहीं पहुँच पाया था जिस चरण में मेडिकल होता है, तो मैं अपने अनुभव के आधार पर नहीं, लेकिन जो उन्होंने मुझे बताया उसके आधार पर मैं आप लोगों से बात करना चाहूँगा। तो जो भी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा फ्रेंड, कंप्लीट जेन्युइन बातें शेयर करूँगा। किसी यूट्यूबर की तरह मैं आप लोगों को फेक बातें या आप लोग को डराने या इस चीज़ में फेल हो जाइएगा इस चीज़ में, तो ऐसा कुछ नहीं है। साथ में आप लोगों के साथ यह भी बात करूंगा कि अगर आपके मेडिकल में कुछ प्रॉब्लम है तो किस प्रकार से आप मेडिकल को पास कर सकते हैं। बिल्कुल मैं ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिससे आप किसी भी medical test में आप पास हो सकते हैं और इस भी medical test में आपका वह काम देगा। तो वीडियो कंप्लीट देखिएगा। तो सबसे पहले हम अगर हम टेस्ट की बात करें तो सबसे पहले आपका जो टेस्ट होता है वह बीपी टेस्ट होता है। बीपी टेस्ट में कई बार ऐसा होता है फ्रेंड कि लोगों का बीपी है वह अप हो जाता है, तो इसका कई कारण होता है। जैसे शुरुआत में जब मान लीजिए कि आप ही का medical test हो रहा हो तो आपको हमेशा डर लगता है कि मेरा मेडिकल में क्या आएगा, तो इस तनाव के कारण कभी-कभी उनका बीपी अप कर जाता है। ऐसे सामान्य जो बीपी होना चाहिए वह 120 बाई 80 होना चाहिए, तो कई बार उनका बीपी है वो थोड़ा अप कर जाता है, 140 हो जाता है, 135 हो जाता है। तो इसमें आप लोग को टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। वहाँ पे आपको ऐसा नहीं है कि आपका बीपी अगर बढ़ गया तो आपको छांट दिया जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। बीपी एक सामान्य चीज़ है, आपको कुछ समय दिया जाएगा, आपको बोला जाएगा कि हाँ आप जाइए, पानी पीजिए, थोड़ा घूम फिर लीजिए आधा घंटा। अगर कोई अच्छे अगर आदमी हुए तो पाँच दस पॉइंट अगर आपका बीपी बढ़ा भी हुआ हो तो वो समझ जाते हैं कि बच्चा है वह तनाव में आ गया है, तो उसको दस पॉइंट कम करके वो लिख लेंगे। तो इसके लेकर के आपको तनाव नहीं लेना है कि अगर वहाँ पर आपका बीपी है थोड़ा अप भी आ जाता है तो कोई टेंशन की बात नहीं है। और इसके बाद जो दूसरी टेस्ट होती है फ्रेंड, वह होती है आपका यूरिन टेस्ट। यूरिन टेस्ट में आपको एक कप दे दिया जाएगा और आपको बोला जाएगा कि आप इसमें यूरिन लाइए, और उसमें आपका जांच जो किया जाता है फ्रेंड, वह जांच किया जाता है, शुगर जांच किया जाता है, आप लोगों का एड्स जांच किया जाता है, उसके बाद आपका ब्लड टेस्ट लिया जाएगा। ब्लड टेस्ट में आपका टाइफाइड ये सब कुछ है, वो चीज़ें वहाँ पे जांच की जाती हैं। तो यूरिन टेस्ट में अगर मैं बात करूं तो कई लोगों को डर लगता है कि मुझे कोई प्रॉब्लम होगा तो या नहीं होगा। तो यूरिन टेस्ट में सौ लोगों में लगभग सभी पास कर जाते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। उसके बाद जो मुख्य टेस्ट है फ्रेंड, वह आई टेस्ट है। आई टेस्ट लोगों का सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम करता है, क्योंकि कई लोगों को लगता है कि मैं चश्मा पहनता हूँ तो क्या मैं अनफिट हो जाऊँगा, या मुझे थोड़ा धुंधला दिखता है तो क्या मैं अनफिट हो जाऊँगा। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है फ्रेंड। आपका आई टेस्ट कराया जाएगा एक अंधेरे कमरे में। अंधेरे कमरे में आप लोगों से 20 फीट की दूरी पर एक बोर्ड रखा हुआ रहेगा, जिसमें आई इस प्रकार से लिखे हुए रहेंगे। नीचे आपका सबसे छोटा अक्षर होता है और ऊपर सबसे आपका बड़ा अक्षर होता है। तो अगर आप सबसे छोटे अक्षर को पढ़ते हैं तो आपको छः बाई छः दिया जाएगा नंबर, और छः बाई छः आपको आँख को माना जाएगा। अगर आप सबसे बड़े अक्षर को पढ़ते हैं तो आपके आँख का क्वालिटी को कम आंका जाएगा। तो इसमें फ्रेंड क्या होता है कि कई लोग इसको बार बार गलत पढ़ते हैं तो उनको प्रॉब्लम होता है, लेकिन अगर आप थोड़ा बहुत अगर आपका चलता है तो आपको वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। अगर आप सबसे छोटे अक्षर को पढ़ते हैं तो आपको छः बाई छः, उसके बाद है, मैं वीडियो में फोटो लगा दे रहा हूँ, उसके बाद अगर आप बड़े अक्षर को पढ़ते हैं तो छः बाई नाइन, उसके बाद छः बाई बारह, इस प्रकार से आपको आँख का क्वालिटी टेस्ट किया जाएगा। इसमें अगर मान लीजिए कि आप चश्मा लगा रहे हैं और लग रहा है कि मैं अनफिट हो जाऊंगा मेडिकल में, तो इसके लेकर के भी मैं जुगाड़ बताऊंगा फ्रेंड। उसके बाद जो आपका टेस्ट होता है वह आपका कान टेस्ट होता है। कान में आपका ऐसे टॉर्च बार कर देखा जाएगा कि आपका कान बहता तो नहीं है, कान का आपका जो चदरा है वह फटा हुआ तो नहीं है। हालांकि ये सब सिर्फ फॉर्मेलिटी होती है, क्योंकि आपका जो मेडिकल कराया जाएगा फ्रेंड वह सदर अस्पताल में किया जाएगा और उस वह मतलब जिस जिला में आपका पोस्टिंग होना रहेगा, जहाँ पे आपका रहेगा वहाँ पे आप उसका मेडिकल कराया जाएगा सरकारी अस्पताल में। तो बिल्कुल सिंपल सा मेडिकल होता है। मुंह की अगर बात करें तो मुंह में आप लोग को मुंह खोला करके अंदर और आपके दांत देखे जाते हैं, आ, कुछ कुछ वो शायद देखते हैं। तो इसमें किसी का छटता नहीं है, ऐसा नहीं है कि कोई इसमें छट जाएगा। दांतों की संख्या अगर किसी के कम है तो उसके लेकर कोई कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा नहीं है कि वह उंगली डालकर आपका दांत गिनेंगे या आर्मी जैसा आपके सुई से आपके दांत में देखेंगे कोई खोड़र तो नहीं है, तो ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपका दांत जिंग जैंग भी है तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उसके बाद फ्रेंड आपका एक्सरे जांच होता है। एक्सरे जांच में क्या होता है कि एक्सरे मशीन के सामने आपको इस प्रकार से बोलेंगे और बोलेंगे कि आप इस प्रकार से सांस लीजिए और सांस को अंदर रोक कर रखिए और उसके बाद वह एक्सरे निकाल लेते हैं। तो इसमें भी मेरे अनुसार से किसी का कोई समस्या नहीं आता है, सारे लोग का एक्सरे लगभग लगभग नॉर्मल ही आता है। उसके बाद आपका ईसीजी कराया जाता है। ईसीजी में आपके चेस्ट पर चूटे लगाए जाएंगे, पैर में आपके चूटे लगाए जाएंगे और हृदय की स्थिति को जांचा जाता है। तो इसमें कई लोगों का प्रॉब्लम आता है। तो इसमें प्रॉब्लम अगर आता भी है फ्रेंड तो जो ईसीजी करते रहते हैं वहाँ पे वो भैया ही आपको अगर कोई प्रॉब्लम आता है तो ईसीजी को फाड़ कर दूसरा ईसीजी कर देंगे।
अगर इससे बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, बार बार आपका ईसीजी इसी प्रकार से आ रहा है, तो मेडिकल कराने जब डॉक्टर के पास जाइएगा तो वो दोबारा आपके ईसीजी करने के लिए भेज देंगे। हालांकि हर चीज़ का जुगाड़ है, जुगाड़ मैं आप लोग को बताऊंगा कि क्या आपको जुगाड़ लगाना है अगर आपको मेडिकल में प्रॉब्लम है तो। उसके बाद जो चीज़ें आती है वह आती है फ्लैट फुट का। फ्लैट फुट में क्या होता है फ्रेंड, हमारा जो पैर होता है वह इस प्रकार से होता है, मतलब हल्का सा यहाँ पर गैप होता है। लेकिन जिनका फ्लैट फुट होता है उनका पैर इस प्रकार से होता है, या किसी किन का पैर नम ऐसे होता है, बहुत ज़्यादा यहाँ पर गैप होता है। तो दोनों कंडीशन आपके लिए ख़राब है। तो ऐसे कंडीशन में आप क्या कर सकते हैं कि नीचे कोई बेलनाकार वस्तु रख लीजिए और बेलनाकार वस्तु पे जैसे यहाँ पे आप इसको आप मान लीजिए, इसको आप रख लीजिए और यहाँ पर ऐसे ऐसे पैर को करिएगा तो हो सकता है आपकी फ्लैट फुट की समस्या दूर हो। आ, किसी का फ्लैट फुट होता है तो उसका भी मैं उपाय बताऊंगा कि कैसे पास करना है मेडिकल को। कोई भी प्रॉब्लम हो मेडिकल पास होइएगा, बस आप कंप्लीट वीडियो को जरूर देखिए। उसके बाद है फ्लैट फुट के बाद किसी किसी का नोकनी का प्रॉब्लम आता है। नोकनी में क्या होता है कि आपके पैर ऐसे सटते हैं, यहाँ पर का जो घुटना रहता है वो आपका सट जाता है, या फिर हो सकता है कि आपका घुटना ऐसे बहुत ज़्यादा फैला हुआ रहो। तो इस कंडीशन में क्या कर सकते हैं फ्रेंड, फैले हुए घुटने का तो मेरे पास इलाज नहीं है, लेकिन अधिकतर लोगों का सटता है। तो उस कंडीशन में आप रात को तकिए लेकर सूत सकते हैं, इससे आपका नोकनी का प्रॉब्लम है वह सही हो जाएगा। तो इसको आपको हर एक रात में जब सोइएगा तो एक से दो तकिया आप अपने पैरों के बीच में ज़रूर रखकर सोइएगा। उसके बाद एक टेस्ट होता है, वह मुख्य रूप से देखा जाए तो स्पेशल रूप से महिलाओं का टेस्ट किया जाता है, वह होता है प्रेगनेंसी टेस्ट। तो किसी भी महिला अगर कोई प्रेग्नेंट है महिला तो उनका मेडिकल अनफिट कर दिया जाता है। तो प्रेगनेंसी टेस्ट केवल और केवल महिलाओं का किया जाता है। तो इसके बाद है जो अगला टेस्ट है फ्रेंड, वह है पुरुषों का गुप्तांग को लेकर के टेस्ट किया जाता है। इसमें आपका हाइड्रोसिल जांच किया जाएगा, बवासीर जांच किया जाएगा, आपके गुप्तांग है उनको जांच किया जाएगा। तो कई लोगों का हाइड्रोसिल में प्रॉब्लम होता है और मुख्य रूप से लड़कों का मुख्य रूप से यही प्रॉब्लम होता है फ्रेंड। तो इसमें क्या जांच किया जाता है और किस प्रकार से आपको इसको निदान पाना है, तो देखिए मैंने bihar daroga का तो मेडिकल नहीं दिया है, लेकिन मैंने अन्य जो मेडिकल दिए थे वहाँ पे मुझे मतलब कपड़े उतारने के लिए नहीं कहे गए थे, ऊपर से ही जांच कर लिया गया था। तो हो सकता है कि आप जहाँ पर जाएँ वहाँ पे आपके कपड़े उतारने ना पड़े और आपको ऊपर से ही देखकर बता देंगे। अगर उनको शक लगेगा कि हाँ इसका थोड़ा बड़ा हुआ है तो हो सकता है कि वह आपके कपड़े उतारने के लिए बोलें और स्पेशली रूप से आपको जांच करें। नहीं तो यह भी हो सकता है कि आपको सारे लोगों को कपड़े उतरवा कर जांच करें। ये निर्भर करता है वहाँ पे जहाँ पे आपका जांच हो रहा है। इसके सिवाय अगर किनका हाइड्रोसिल अगर बढ़ा हुआ है तो ठंडे पदार्थ का सेवन बंद करें एवं किसी भी मेडिकल स्टोर से इसका दवाई लेकर के वह इसका सुधार कर सकते हैं। अगर ज़्यादा है तो वो ऑपरेशन करा लें, अगर इसमें भी ये नहीं करा सकते हैं तो वो उनका उपाय मैं बताऊंगा आगे वीडियो में क्या करना है उनको। अगर किसी को बवासीर है फ्रेंड, तो बवासीर में क्या कराया जाता है, आपको आगे से झुकने के लिए बोल जाता, बोल दिया जाता है और आपको कपड़े उतारने के लिए बोल दिए जाएंगे और आपको खांसने के लिए बोला जाएगा और वो पीछे से देखेंगे। तो इसमें भी बहुत कम चांस ही है कि आपके टेस्ट ये किए जाएं। हालांकि हो सकता है कि यह टेस्ट आपको किए भी जा सकते हैं या आप नहीं भी किए जा सकते हैं, तो इसमें भी आप इसका दवा ले सकते हैं। तो कुल मिलाकर हमने जितने भी bihar daroga के टेस्ट हो सकते थे वो मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया और मैंने आपको बताया कि ये, ये टेस्ट में कितने लोग पास होते हैं और क्या-क्या उनका प्रोसीजर है। तो कुल मिलाकर फ्रेंड, अगर आपको किसी भी टेस्ट में प्रॉब्लम है तो आप क्या कर सकते हैं। तो मैंने जो अपने टेस्ट में किया था और मेरा एक दोस्त भी था, तो उसका कलर ब्लाइंडनेस था। और कलर ब्लाइंडनेस में क्या होता है फ्रेंड कि आप कलर को अच्छे से पहचान नहीं पाते हैं। और रेलवे ड्राइवर का वह मेडिकल कराने गया था, तो उसने कैसे मेडिकल पास किया, फिट भी हो गया। तो वो क्या किया था फ्रेंड कि कुछ पैसे लेकर गया था और कुछ पैसे में मतलब पाँच हज़ार रुपये में उसका कलर ब्लाइंडनेस का टेस्ट फिट हो गया। अगर उस वह पाँच हज़ार रुपये नहीं लेकर जाता उस मेडिकल में तो वो आज शायद रेलवे ड्राइवर में जॉब नहीं कर पाता। सोच लीजिए, एक ड्राइवर का पाँच हज़ार रुपये में कलर ब्लाइंडनेस में मेडिकल फिट किया गया, जिसका मतलब पूरी तरह से कलर पे ही ट्रेन चलाता है। तो कितना भ्रष्टाचार है आप खुद समझ सकते हैं। हालांकि उनका छांटना उद्देश्य नहीं रहता है। अगर आप bihar daroga में जा रहे हैं तो पूरा आप चीज़ क्वालिफाई कर कर जा रहे हैं, तो वो क्यों छाटेंगे। अगर उनको पाँच हज़ार रुपये दस हज़ार रुपये मिल रहा है तो वो करेंगे ही। तो इसलिए आप जब भी मेडिकल कराने जाइए तो अपने पास कुछ पैसे रखिए। मैंने भी अपने मेडिकल में अपने पास से दस हज़ार रुपये मैं ले करके गया था। हालांकि मुझे ज़रूरत नहीं पड़े उन पैसों के, लेकिन आप कम्प्लीटली पाँच दस हज़ार रुपये बीस हज़ार रुपये लेकर के जाइए। डॉक्टर को नहीं देना है। हालांकि इन सारे चीज़ों का मुझे प्रचार नहीं करना चाहिए, मुझे बोलना नहीं चाहिए एक मतलब आप लोग को, मगर मैं बता रहा हूँ तो ये सारी चीज़ें गलत ही हैं। लेकिन अब क्या करिएगा, भ्रष्टाचार है, इसी प्रकार से चल रहा है, तो आपको भी इसमें शामिल होना पड़ेगा। तो कुछ पैसे आप लेकर के चलिए, उनके दलाल इधर उधर घूमते रहते हैं, तो उनको आप पकड़िएगा और चुपचाप उनको दे दीजिएगा कि हाँ भैया ये प्रॉब्लम है। वो डॉक्टर से जा कर के बात कर लेगा और डॉक्टर आपको फिट मुँह में बना करके दे देगा। तो अगर आप तनाव में इसलिए हैं कि मेरा मेडिकल में कोई प्रॉब्लम है, मेरा उंगली कटा हुआ है, हालांकि कई लोग का उंगली कटा हुआ रहता है, एक दो उंगली कटा हुआ रहता है तो उनका तो कोई है नहीं। आ, तो जिनका भी ऐसा मेडिकल में प्रॉब्लम है, जिनको कोई भी देखकर बता देगा तो उनको वह फिट नहीं करेंगे, क्योंकि उनको भी अपना नौकरी बचाना होता है। लेकिन जहाँ तक पॉसिबल हो, मैं कहता हूँ जितना ज़्यादा पॉसिबल होगा वह आपको पास कर देंगे। अगर एकदम आप कुछ लेकर ही नहीं गए, उनको खुश ही नहीं किए, तो वो आपको पास नहीं करेंगे। लेकिन अगर आपका थोड़ा बहुत प्रॉब्लम है, थोड़ा बहुत का अगर मैक्सिमम भी प्रॉब्लम है तो आपको पास कर देंगे। तो ये आज का मेरा वीडियो था। अगर आपको कोई और डाउट होता है तो आप instagram पर आकर के हमसे इसके बारे में पूछ सकते हैं। तो आज का वीडियो कैसा लगा अगर हमें ज़रूर बताइएगा, और कोई डाउट हो तो कमेंट कर कर पूछिए। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर कर आप हमारे साथ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए जुड़ सकते हैं। तो आज के लिए बाय, टेक केयर, धन्यवाद।